ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन भगवान श्री गणेश का जन्मोत्सव मनाया जाता है। इस दिन को गणेश चतुर्थी के नाम से जाना जाता है। गणेश चतुर्थी के दिन भगवान श्री गणेश जी के घर घर में स्थापना की जाती है और दस दिन बाद अनंत चतुर्दशी पर भगवान श्री गणेश जी का विसर्जन किया जाता है। भगवान श्री गणेश जी का जन्मोत्सव पूरे दस दिन तक मनाया जाता है। गणेश चतुर्थी से लेकर अनंत चतुर्दशी तक भगवान श्री गणेश जी का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। कुछ लोग गणेश चतुर्थी पर व्रत रखते हैं तो कुछ लोग पूरे दस दिनों तक व्रत रखते हैं। लेकिन क्या आपको मालूम है कि कुछ खास चीजें ऐसी होती हैं जिन्हें इन दिनों भूल कर भी नहीं खाना चाहिए? आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने घर पर गणपति बप्पा की स्थापना करने वाले हैं या आपने गणेश चतुर्थी का व्रत रखा है या नहीं भी रखा है, तो ऐसी कौन सी चीजें हैं जिन्हें आपको इन दिनों भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। और गणेश चतुर्थी का अगर आपने व्रत रखा है तो कौन सी ऐसी चीजें हैं जिन्हें आप खा सकते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि क्या चीजें ऐसी हैं जिन्हें गणेश चतुर्थी के व्रत में नहीं खाना चाहिए। गणेश चतुर्थी के व्रत में जमीन के अंदर की चीजों को खाना वर्जित माना गया है, इसलिए गणेश चतुर्थी के दिन मूली, प्याज, गाजर और चुकंदर का सेवन बिल्कुल भी ना करें। गणेश चतुर्थी पर अगर आपने व्रत रखा है तो काले नमक का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। इस दिन व्रत के नमक का ही प्रयोग करें। गणेश चतुर्थी के व्रत में कटहल से बनी हुई कोई भी चीज नहीं खाई जाती। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको भगवान श्री गणेश जी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। गणेश चतुर्थी के व्रत में बाजार के पापड़, चिप्स, पूड़ी, पकौड़ी, मूंगफली इत्यादि का भी भूल कर भी प्रयोग नहीं करना चाहिए। गणेश चतुर्थी के व्रत में तुलसी का प्रयोग नहीं करना चाहिए, इसलिए किसी भी प्रकार से इस दिन तुलसी ग्रहण ना करें। गणेश चतुर्थी के व्रत के भोजन में मसालों का प्रयोग भी ना करें। ऐसा करने से आपका व्रत खंडित हो सकता है। मसाले जैसे कि हल्दी, हींग, जीरा, धनिया इत्यादि। अगर आपके घर लाल मिर्च सरसों का तेल डालकर पीसी जाती हैं तो लाल मिर्च का भी सेवन आप गणेश चतुर्थी के व्रत में ना करें।
गणेश चतुर्थी के व्रत में किसी का भी झूठा कुछ भी ना खाएं, क्योंकि ऐसा करने से आपका व्रत टूट सकता है। गणेश चतुर्थी के व्रत में किसी भी प्रकार की नशीली चीजों का, जैसे कि शराब, तंबाकू, सिगरेट आदि का भूल कर भी सेवन ना करें। दोस्तों, अगर आपने गणेश चतुर्थी का व्रत नहीं रखा है, लेकिन आपने अपने घर पर गणपति बप्पा की स्थापना की है या आप गणपति बप्पा के भक्त हैं, तो भी आप इन 10 दिनों तामसिक भोजन ना करें। तामसिक भोजन जैसे कि प्याज, लहसुन, मीट, अंडा का सेवन ना करें। गुटखा, सिगरेट, मदिरा आदि का सेवन भी ना करें। जमीन के अंदर की चीजें ना खाएं, जैसे कि मूली, प्याज, गाजर, चुकंदर और कटहल भी ना खाएं। गणेश चतुर्थी के व्रत में आम, अमरूद ऐसे फल जिनमें कीड़े होते हैं, इन्हें भूलकर भी ना खाएं, क्योंकि अगर आप कीड़े वाला कोई फल खा लेंगे तो इससे आपका व्रत टूट जाएगा। अब हम आपको बताते हैं कि गणेश चतुर्थी के व्रत में आप क्या खा सकते हैं। गणेश चतुर्थी का व्रत दो तरह से किया जाता है। कुछ लोग व्रत में सिर्फ मीठा ही खाते हैं और कुछ लोग नमक भी खा लेते हैं। अगर आप नमक खाकर व्रत रखना चाहते हैं तो व्रत में आप सेंधा नमक यानी कि व्रत के नमक का ही सेवन करें। अगर आप मीठा खाकर व्रत रखना चाहते हैं तो आप ऐसे व्रत में साबूदाने की खीर खा सकते हैं। गणेश चतुर्थी के व्रत में सिर्फ फलहार का ही सेवन करें। फलहार के अलावा गणेश चतुर्थी के दिन किसी और चीज का सेवन भूलकर भी ना करें। गणेश चतुर्थी के दिन दही का सेवन करें। इसी के साथ रसे वाले फल भी खाएं। ऐसा करने से आपके शरीर में पानी की कमी नहीं होगी। गणेश चतुर्थी के दिन व्रत खोलने के समय आप उबले हुए आलू में काली मिर्च और व्रत का नमक डालकर खा सकते हैं। गणेश चतुर्थी का व्रत खोलने के लिए आप कूटू के आटे के पराठे या पूड़ी बनाकर खा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा ना खाएं, नहीं तो आपको पेट में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। गणेश चतुर्थी के व्रत में अगर आप पूरे दिन में कभी भी कमजोरी महसूस करें तो चाय कॉफी का सेवन कर सकते हैं। गणेश चतुर्थी के व्रत में आप खीरा भी अवश्य ही खाएं। खीरा खाने के अनेक फायदे होते हैं, इससे आपके शरीर में पानी की कमी भी नहीं होगी। गणेश चतुर्थी के दिन व्रत खोलते समय आप बादाम वाला दूध भी पी सकते हैं। ऐसा करने से आपको व्रत में कमजोरी महसूस नहीं होगी।
गणेश चतुर्थी के दिन अगर आप मीठा खाकर अपना व्रत खोलना चाहते हैं तो आप सिंगाड़े का हलवा भी खा सकते हैं। गणेश चतुर्थी पर आप जो भी फलहार बनाएं, सबसे पहले उसका गणपति बप्पा को भोग लगाएं। गणपति बप्पा को आपने जो भोग लगाया है उस प्रसाद को खाकर ही आप अपने व्रत को खोलें, यानी कि गणपति बप्पा को भोग लगाए बिना किसी भी वस्तु का सेवन ना करें। व्रत के दौरान सुबह नाश्ते में मौसमी व संतरे का जूस पिएं या पपीता खाएं, इससे शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहेगी। अगर आपको डायबिटीज है तो थोड़ी थोड़ी देर में फल, कुछ ड्राई फ्रूट्स व भुने हुए मखानों का सेवन करना चाहिए। साथ ही कम से कम ऑयल का यूज करें। कई लोग व्रत में पूरे दिन कुछ ना खाकर सिर्फ एक बार ही फलहार करते हैं, मगर इससे शुगर लेवल नीचे जाने और ब्लड प्रेशर के कम होने की परेशानी हो सकती है। ऐसे में व्रत में कुछ ना कुछ खाते रहना चाहिए। अगर आपको क्रॉनिक किडनी डिजीज है तो आपको सेंधा नमक खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इसमें पोटेशियम होता है जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकता है। व्रत में तली हुई चीजें जैसे कि पूड़ी, पकौड़ी, तली हुई मूंगफली, चिप्स, पापड़ आदि भी कम से कम खाएं। साथ ही ज़्यादा चाय कॉफ़ी पीने से भी बचें, इससे आपको एसिडिटी की शिकायत हो सकती है। व्रत में साबूदाने की खिचड़ी या आटे के हलवे की जगह कूटू का आटा, सिंघाड़े या राजगीरे के आटे की रोटी या पराठे खा सकते हैं। इससे वजन भी नहीं बढ़ेगा और पेट भी भरा रहेगा। दोस्तों, आपको ध्यान रखना है कि गणेश चतुर्थी के व्रत में आप सिर्फ फलहारी चीजों का ही सेवन करें। व्रत में अन्न जैसे कि मटर, काले चने, राजमा, किसी भी प्रकार की दालें, चावल, आटा, मक्का इत्यादि चीजों का भूलकर भी सेवन ना करें। बेसन और मैदे से बनी चीजों का भी व्रत में सेवन ना करें। व्रत में प्याज, लहसुन, मीठ अंडे का भी सेवन ना करें। इसके साथ ही सरसों के तेल का भी व्रत में सेवन ना करें। गणपति बप्पा की कृपा प्राप्त करने के लिए और अपने व्रत और पूजा का पूर्ण फल प्राप्त करने के लिए इन सभी बातों का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe. Ganpati Bappa Morya.